Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Ontario में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी आ गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 413 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। कनाडा में कोरोना केसेस की तादाद इक्यासी हज़ार तीन सौ चौबीस हो गई, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार एक सौ बावन तक जा पहुंची है। ब्रिटिश कोलंबिया पाबंदियों में नरमी के दूसरे मरहले में दाखिल हो गया। सूबाई हेल्थ ऑफिसर का कहना है कि कनाडा में कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर के आने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। मॉन्ट्रियल का एक उस्ताद कम आमदनी वाले तुलबा की मदद के लिए मैदान में आ गया। इन तुलबा के लिए कंप्यूटर जमा करने लगा जो अफोर्ड नहीं कर सकते। जमाल खाशोगजी के बेटों ने वालिद के कातिलों को माफ़ कर दिया। जमाल खाशोगजी को इस्तांबुल में वाक़ सऊदी कौंसलेट में दो बरस कबल कत्ल किया गया था। समंदरी तूफ़ान उम्फान से भारत और बांग्लादेश में चौरासी अफराद हलाक। तूफ़ान ने कोलकाता और मगरबी बंगाल के इलाकों को तहस नहस कर दिया। दोहा अमन मुआहिदे पर कायम है। अमरीका मौके को ज़ाया होने से बचाए। सरबराह अफगान तालिबान कहते हैं कि किसी तीसरे फरीक को इजाज़त नहीं देनी चाहिए कि वो आलमी तौर पर तस्लीम शुदा मुआहिदे पर अमल दरामद में रुकावट बने। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद बावन लाख उन्नीस हज़ार दो सौ हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख पैंतीस हज़ार हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से कहा गया है कि वफाक की जानिब से सूबों को कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और कोरोना वायरस से निपटने के लिए माली मदद फराहम की जाएगी। ट्रूडो का कहना था कि ये अहम इकदाम हैं क्योंकि कोरोना वायरस सेहत के लिए अब भी एक खतरनाक मसला बना हुआ है। ट्रूडो ने बताया है कि वफाकी कॉन्टैक्ट ट्रेसर ऑन्टेरियो में पब्लिक हेल्थ अथॉरिटीज़ की मदद करेंगे।
Federal resources are available to assist provinces and territories with any surges or backlogs or challenges they have in contact tracing. We're already helping to make calls in Ontario and stand ready to help anywhere else.
Trudeau की जानिब से हांगकांग की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया गया, जहां चीनी हुकूमत की जानिब से मुबैना तौर पर एक बिल लाया गया है जिससे जमहूरियत के हामी लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन हो सकता है। ट्रूडो का कहना था कि हमें हांगकांग की सूरत हाल पर तशवीश है। तीन लाख Canadian हैं जो हांगकांग में रहते हैं, जिसकी वजह से हमें वहाँ के हालात पर तशवीश है।
We are concerned uh, with the situation in Hong Kong. Uh, We have uh, 300,000 Canadians who live in Hong Kong, uh, and that's uh, one of the reasons why uh, we want to ensure that the one country, two systems uh, approach continues for Hong Kong.
Trudeau का कहना था कि कनाडा तवील अरसे से बीजिंग और नीम खुद मुख्तार रियासत के दरमियान टेंशन को कम करने का मुतालबा करता आया है, जिसके नतीजे में एक साल से बड़े पैमाने पर मुजाहरे भी हुए।
Uh, we have long called for a de-escalation of tensions and genuine dialogue with Hong Kong, uh, between Hong Kong uh, citizens and Beijing. Uh, we continue to call for that, and we will uh, keep monitoring the situation closely.
Ontario के प्रीमियर का कहना है कि सूबे में टेस्टों की कम तादाद परेशान कुन है। मैं चाहता हूं और मुझे उम्मीद है कि हम अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेजी आ गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 413 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जिसके बाद सूबे में वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद चौबीस हज़ार एक सौ सतासी हो गई है। सूबे में कोरोना वायरस के मरीजों में हालिया इजाफा मजमूई तादाद का एक अशारिया सात फीसद है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता बारह दिन से ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के केसेस में इजाफे की शरह मजमूई केसेस के एक अशारिया पाँच से एक अशारिया नौ फीसद के दरमियान बरकरार है।
Wanting to help and coming together as a whole really makes, you know, feel like you're doing something
ऑन्टेरियो की लेबोरेटरीज मुसलसल तीसरे रोज़ भी कोरोना वायरस के यौमिया टेस्टों का हदफ हासिल नहीं कर सकी। महकमा सेहत के आदाद शुमार के मुताबिक 24 घंटों में सूबे में कोरोना वायरस के दस हज़ार पाँच सौ छः टेस्ट किए गए, जो यौमिया सोलह हज़ार टेस्टों के हदफ से काफ़ी कम है। सूबे के अस्पतालों में दाखिल कोरोना वायरस के मरीजों में कमी आई है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद में से सिर्फ तेरह फीसद अफराद अस्पतालों में दाखिल हुए हैं, जबकि बाकी तमाम अफराद अज खुद इस बीमारी से सेहतयाब हुए। डग फोर्ड ने मामूल की मीडिया ब्रीफिंग में सूबे में टेस्टों की कम तादाद पर तशवीश का इजहार करते हुए सिस्टम को बेहतर बनाने के अज़म का इआदा किया है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए प्रीमियर का कहना है कि सूबे में टेस्टों की कम तादाद परेशान कुन है और मैं चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है कि हम अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे।
कनाडा में कोरोना वायरस से छह हज़ार एक सौ बावन अफराद हलाक हो चुके हैं।
कनाडा में कोरोना केसेस की तादाद इक्यासी हज़ार तीन सौ चौबीस हो गई, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद छह हज़ार एक सौ बावन तक जा पहुंची है। क्यूबिक में कोरोना के सबसे ज्यादा केसेस सामने आए हैं, जहां पैंतालीस हज़ार चार सौ पचानवे कोरोना केसेस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद तीन हज़ार आठ सौ तक पहुंच चुकी है। क्यूबिक का शहर मॉन्ट्रियल कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर है।
wanting to help and coming together as a whole really makes, you know, feel like you're doing something.
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से चौबीस हज़ार एक सौ सतासी अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद एक हज़ार नौ सौ तिरानवे है। मेयर जॉन टोरी ने ऐलान किया है कि टोरंटो के 850 से ज़ायद पार्क्स और तफरीह की दीगर सहूलियात को अगले हफ्ते आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि स्टाफ टेनिस कोर्ट और दीगर खेलकूद की जगहों को भी काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए काम कर रहा है और जल्द ही स्पोर्ट्स और स्टेडियम्स को भी खोल दिया जाएगा। अल्बर्टा में छः हज़ार सात।
सौ अड़सठ अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ बत्तीस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया, जहां अब तक दो हज़ार चार सौ उनासी अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ बावन है।
ब्रिटिश कोलंबिया पाबंदियों में नरमी के दूसरे मरहले में दाखिल हो गया है, जिसके तहत बहुत से कारोबार खोल दिए गए हैं, जबकि रेस्टोरेंट्स और साहिल को भी मशरूत तौर पर आवाम के लिए खोल दिया गया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
ब्रिटिश कोलंबिया पाबंदियों में नरमी के दूसरे मरहले में दाखिल हो गया है, जिसके तहत बहुत से कारोबार खोल दिए गए हैं, जबकि रेस्टोरेंट्स और साहिल को भी मशरूत तौर पर आवाम के लिए खोल दिया गया है। ब्रिटिश कोलंबिया के सूबाई health officer doctor Bonnie Henry का कहना है कि कनाडा में कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर आने का कभी इम्कान है और हमने गुज़िश्ता चंद महीनों में जो सीखा है वो हमें इससे निमटने में मदद देगा। उनका कहना था कि हमने तारीख में कोई ऐसी वबा नहीं देखी जिसकी दूसरी लहर ना हो। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि शायद वायरस वापस ना आए या वायरस पहले जैसा ताकतवर ना रहे और लोगों के लिए ख़तरनाक ना रहे, ताहम हमें इसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए। डॉक्टर बोनी हेनरी ने दो हज़ार दो और दो हज़ार तीन में फैलने वाले सार्स वायरस की वबा के ख़िलाफ़ फ्रंट लाइन्स के तौर पर काम किया था और ब्रिटिश कोलंबिया में सबसे पहले कोरोना के फैलाव को कामयाबी से कम करने पर उनकी सताइश का सिलसिला भी जारी है।
स्माइल सैक का कहना है कि वो शहर के आसपास अपने साथी असातिज़ा और रज़ाकारों के साथ काम कर रहे हैं ताकि वो कंप्यूटर, टैबलेट, मॉनिटर और दीगर साजो सामान के अतियात इकट्ठा करें और इन्हें उन बच्चों के हवाले करें जिन्हें इन सब की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल का उस्ताद अपने तलबा के लिए अतिया करदा कंप्यूटर जमा कर रहा है जो ये सब अफोर्ड नहीं कर सकते। ये सब इस्माइल सेक के लिए हकीकत है जो एक हाई स्कूल में खुसूसी ज़रूरियात के उस्ताद हैं। मॉन्ट्रियल के नवाह में इंतहाई कम आमदनी वाले तलबा को पढ़ाते हैं। उनका कहना है कि यह हकीकत है कि हर एक को टेक्नोलॉजी और इंटरनेट तक रसाई हासिल नहीं है। ये एक तल्ख हकीकत है जो हम देखते हैं ख़ास तौर पर अपने तलबा के अहल खाना में। इसीलिए वो शहर के आस पास अपने साथी असातिज़ा और रज़ाकारों के साथ काम कर रहे हैं ताकि वो कंप्यूटर, टैबलेट, मॉनिटर और दीगर साजो सामान के एहतियात इकट्ठा करें और उन्हें उन बच्चों के हवाले करें जिन्हें उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। उनका कहना था कि जब मैंने Facebook और Twitter पर शाया किया तो मैंने सोचा कि अगर मुझे दस कंप्यूटर मिल सकें तो ये हैरत अंगेज़ होगा और अभी कल ही मुझे शायद एक ही दिन में तीन गुना ज़्यादा मिल गया।
सऊदी अरब में मुकीम जमाल खशोगजी के बेटे सोहले और अब्दुल्ला ने एक बयान में कहा है कि रमज़ान की मुकद्दस शब इन्होंने अपने वालिद के कातिलों को माफ़ कर दिया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
तुर्की में कत्ल हुए सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी के बेटों ने वालिद के कातिलों को माफ़ कर दिया। सऊदी अरब में मुकीम जमाल खशोगजी के बेटों सोले और अब्दुल्ला ने एक बयान में कहा कि रमज़ान की मुकद्दस शब उन्होंने अपने वालिद के कातिलों को माफ़ कर दिया। जमाल खशोगजी के बेटे सोले और अब्दुल्ला ने कहा कि इस मुकद्दस शब उनके जहनों में अल्लाह की आयत है कि अगर कोई शख्स माफ़ कर दे और मुफाहमत कर ले तो उसका अजर अल्लाह देगा।
वाज़ेह रहे कि अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के सहाफ़ी जमाल खशोगजी को इस्तांबुल में वाक़ सऊदी कौंसलेट में दो बरस कबल कत्ल किया गया था। तुर्क मीडिया ने दावा किया था कि जमाल खशोगजी को कौंसलेट ही में तशद्दुद करके कत्ल किया गया, मगर उनकी बाक़ियात आज तक नहीं मिल सकी। सऊदी अरब ने कत्ल के जुर्म में दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में पाँच अफराद को सजाए मौत और तीन को कैद की सज़ा सुनाई थी। जमाल खशोगजी के दोनों बेटे सऊदी अरब में ही मुकीम हैं।
खलीज बंगाल में सदी के ताकतवर तरीन समुद्री तूफान अम्फान ने भारत के मशरकी साहिलों और बांग्लादेश में तबाही मचा दी। तूफान से भारत और बांग्लादेश में चौरासी अफराद हलाक हुए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
खलीज बंगाल में सदी के ताकतवर तरीन समंदरी तूफान अम्फान ने भारत के मशरकी साहिलों और बांग्लादेश में तबाही मचा दी। तूफान से भारत और बांग्लादेश में चौरासी अफराद हलाक हो गए। तूफानी हवाओं, पंद्रह फुट ऊंची लहरों और शदीद बारिश ने कोलकाता और मगरबी बंगाल के इलाकों को तहस नहस कर दिया। तूफान इस कदर शदीद था कि हजारों मकानात तबाह और छतें उड़ गईं, दरख्त जड़ों से उखड़ गए, सड़कें और खड़ी फसलें पानी में बह गईं। तूफान से आलमी विरसे सुंदरबन के जंगलात को भी शदीद नुकसान पहुंचने के खदशात हैं। मुतासरा इलाकों से तीस लाख से ज़ायद अफराद का इनखला हो चुका है। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने समंदरी तूफान की तबाहकारियों को कोरोना वबा से ज़्यादा खतरनाक करार दिया है।
अफगान तालिबान के सरबराह हैबतुल्लाह अखुंदज़ादा का कहना है कि तालिबान अमरीका के साथ दोहा में तय पाने वाले अमन मुआहिदे पर कायम हैं। अलबत्ता वाशिंगटन को चाहिए कि वो मुआहिदे से मुतालिक अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करके मौके को ज़ाया होने से बचाए। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अफगान तालिबान के सरबराह हैबतुल्लाह अखुंदज़ादा का कहना है कि तालिबान अमरीका के साथ दोहा में तय पाने वाले अमन मुआहिदे पर कायम है। अलबत्ता वाशिंगटन को चाहिए कि वो मुआहिदे से मुतालिक अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करके मौके को ज़ाया होने से बचाए। उन ख्यालात का इजहार अफगान तालिबान के सरबराह हैबतुल्लाह अखुंदज़ादा ने ईद उल फितर से पहले अपने खुसूसी पैगाम में किया। अफगान तालिबान के सरबराह ने अमरीका तालिबान अमन मुआहिदे को एक बार फिर अपनी बड़ी कामयाबी करार दिया। उन्होंने कहा कि अमरीका तालिबान मुआहिदे पर खुलूस नीयत से अमल दरामद तमाम फरीकों के मुफाद में है। किसी तीसरे फरीक को इजाज़त नहीं देनी चाहिए कि वो आलमी तौर पर तस्लीम शुदा मुआहिदे पर अमल दरामद में रुकावट बने। हैबतुल्लाह अखुंदज़ादा का मजीद कहना था कि दोहा मुआहिदे में सब कुछ वाज़ेह तौर पर तय कर दिया गया है। उनके बकौल मुआहिदा अफगानिस्तान और अमरीका के मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ और मसाइल के हल के लिए बेहतरीन फ्रेमवर्क मुहैया करता है, जिस पर पूरी तरह अमल दरामद होना चाहिए। अपने पैगाम में तालिबान सरबराह ने इक़्तिदार में आने की सूरत में ख़वातीन के हुकूक और हमसाया मुल्कों के साथ ताल्लुकात पर भी खुलकर इजहार ख्याल किया। दूसरी तरफ अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ल्मे खलीलज़ाद भी एक बार फिर दोहा मुआहिदे पर अमल दरामद के लिए सरगर्म है। खलीलज़ाद कतर और काबुल के दौरे पर हैं। अमरीकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक खलीलज़ाद तालिबान के नुमाइंदों से मुलाकात में अमन मुआहिदे पर अमल दरामद के मामले पर तबादला ख्याल करेंगे। इसके अलावा खलीलज़ाद तालिबान पर बैनुल अफगान मुज़ाकरात शुरू करने के लिए ज़रूरी इकदामात बशमूल तशद्दुद में नुमाया कमी करने पर भी जोर देंगे। काबुल के दौरे के दौरान खलीलज़ाद अफगान हुकाम से मुलाकातों में बैनुल अफगान मुज़ाकरात जल्द शुरू करने के लिए लाहे अमल तय करने पर भी मुशावरत करेंगे।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद बावन लाख उन्नीस हज़ार दो सौ हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख पैंतीस हज़ार हो गईं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद बावन लाख उन्नीस हज़ार दो सौ हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख पैंतीस हज़ार हो गईं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहाँ न सिर्फ कोरोना मरीज़ बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में से सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक छियानवे हज़ार तीन सौ तिरसठ अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद सोलह लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ तैंतीस हो चुकी है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तीन हज़ार दो सौ उनचास हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद तीन लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ चौवन हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार दो सौ उनचास हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ अड़तालीस हो गए। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद सात हज़ार तीन सौ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख इकतीस हज़ार छः सौ बावन हो गए। भारत में कोरोना वायरस से तीन हज़ार छः सौ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ चौबीस हो गई। चीन, जहां दुनिया में कोरोना का पहला केस सामने आया था, वहां कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बयासी हज़ार नौ सौ इकहत्तर और इससे अमवात चार हज़ार छः सौ चौंतीस हो गई। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात तीन सौ इक्यावन रिपोर्ट हुई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद पैंसठ हज़ार सतहत्तर तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।